तो अब हम इसे देखिए दो दो घंटे बाद देखते हैं तो 45,000 तक का प्रॉफिट। अब बहुत सारे ट्रेडर ऐसा सोचेंगे ऐसा होता है क्या? बिल्कुल होता है। ऑप्शन मार्केट इसीलिए बनाया गया है, इसी तरीके की प्रॉफिट एक्सपेक्ट की जा सकती है अगर आपके पास सही स्ट्रेटेजी है और आप रिस्क को बियर कर सकते हैं।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं रोहित द्विवेदी और स्वागत है आपका इस चैनल पे। दोस्तों आज मैं बात करूंगा option selling strategy के बारे में। बहुत सारे ट्रेडर्स बहुत सारे वीडियोज और बहुत सारे रिसर्च करते रहते हैं short selling strategy के ऊपर। आज मैं आपको एक ऐसा यूनिक स्ट्रेटेजी बताऊंगा जिससे आप option selling करके रेगुलर एक सेफ इनकम निकाल सकते हैं, चाहे आप इंट्राडे करें चाहे आप वीकली करें। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि शॉर्ट सेलिंग क्यों इंपॉर्टेंट होता है। शॉर्ट सेलिंग इसलिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि जब हम इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं और वीकली ट्रेड करते हैं तो वीकली में ज्यादा समय होता नहीं है, तो प्रीमियम का जो डीके है वो फास्ट होता है अगर मार्केट फ्लैट रह जाए या आपके डायरेक्शन में रह जाए तो दोनों ही कंडीशन में विनिंग प्रोबेबिलिटी 70-80% तक चली जाती है, जिससे सीधे प्रॉफिट होता है शॉर्ट सेलर को। तो क्या इंपॉर्टेंट चीजें ट्रेडर को ध्यान रखना चाहिए जब वो शॉर्ट सेलिंग करे, कौन सी स्ट्रेटजी बेस्ट हो सकती है जब वो शॉर्ट सेलिंग करना चाहता है, और शॉर्ट सेलिंग में रेगुलर हम कितना प्रॉफिट बना सकते हैं, इन सारी चीजों के बारे में इस पूरे वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगर आप शॉर्ट सेलिंग करना चाहते हैं या किसी भी तरह का डाउट है तो आप हमें कॉल कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो। चलिए स्क्रीन पे देखते हैं शॉर्ट सेलिंग की ये शानदार स्ट्रेटेजी।
तो शुरू करते हैं bank Nifty special intraday short selling based strategy के बारे में। स्पेशल क्यों है? क्योंकि ये एक ऐसी स्ट्रेटजी है जो एक ट्रेडर को बहुत ज्यादा प्रॉफिट दे सकती है। मैं आपको प्रॉफिट लॉस का रिपोर्ट भी दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको स्ट्रेटेजी बता देता हूं, स्ट्रेटेजी में करना क्या है दोस्तों। दोस्तों सबसे पहली चीज तो ये जो स्ट्रेटेजी है ये इंट्राडे स्ट्रेटेजी है, इसको आप वीकली या मंथली होल्ड नहीं करेंगे, सिर्फ इंट्राडे करेंगे, ठीक है। और स्ट्रेटेजी को जनरली ऑल डे करना है, बस एक्सपायरी डे को नहीं करना है, मतलब कि मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे नहीं करना है, वेडनेसडे को नहीं करना है, वेडनेसडे को नहीं करना है। फिर उसके बाद आप थर्सडे को कर सकते हो, फ्राइडे को कर सकते हो, ठीक है। तो वीक में फोर डे करना है। अब स्ट्रेटजी है क्या, एंट्री कैसी है, एग्जिट कैसा है, सारा चीज मैं आपको बताता हूं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं स्ट्रेटजी लिख देता हूं। स्ट्रेटजी है, आपको क्या करना है कि जो भी मार्केट का एटीएम चल रहा हो, जैसे फॉर एग्जांपल 48,000 चल रहा है बैंक निफ्टी, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि 500 आईटीएम, आईटीएम पे जाना है। कितना आईटीएम? 500 आईटीएम। 500 आईटीएम कितना होगा? 47,500।
फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड का कॉल आपको सेल करना है और जो भी प्रीमियम हो, जैसे फॉर एग्जांपल इसका प्रीमियम है सिक्स हंड्रेड एग्जाम्पल के तौर पे, तो इसका ओटीएम पे जाना है आपको, आउट द मनी पे जाना है। ओटीएम पे जो भी स्ट्राइक प्राइस का प्रीमियम सिक्सटी रुपीज चल रहा हो कॉल की तरफ, सारा ट्रेड हो रहा है कॉल की तरफ, उसको बाय करना है दस लॉट। ठीक है, कितने लॉट? दस लॉट, आठ नौ दस लॉट, मिनिमम टेन लॉट आपको बाय करना है। अब मैं इस स्ट्रेटेजी को रिटर्न में लिखता हूं, करना क्या है, आईटीएम 500 कॉल सेल, फिर उसके बाद ओटीएम बाय प्रीमियम टेन टाइम। ठीक है, टेन टाइम्स मतलब कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल ये सिक्स फिफ्टी का प्रीमियम है तो यहाँ पे सिक्सटी फाइव इंटू टेन ऐसा, तो ये भी सिक्सटी फाइव, मतलब आपस में दोनों को एक तरह से सिंक्रोनाइज कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? सिंक्रोनाइज करना है। अगर किसी को समझ में नहीं आता तो मुझे कॉल कर सकते हैं मेरे नंबर पे, नीचे डिस्क्रिप्शन पे मेरा नंबर दिया हुआ है। तो सिक्सटी फाइव इंटू टेन करना है, दस लॉट हमको बाय कर देना। अब स्ट्रेटेजी हो गई तैयार। इस स्ट्रेटेजी की सबसे बड़ी खासियत, ट्रेडर को प्रॉफिट अनलिमिटेड हो सकता है, अनलिमिटेड, इतना कि आप सोच भी नहीं सकते, और रिस्क बहुत कम है। तो इस स्ट्रेटेजी का जो ग्राफ बनता है दोस्तों वो कुछ ऐसा बनता है, कुछ ऐसा इंट्राडे का। तो यहाँ पर ट्रेडर जो है, अगर मार्केट में तेजी आती है, मार्केट में अगर इंट्राडे ट्रेडर को तेजी आती है तो मार्केट में जहाँ से भी मार्केट है, मतलब कुल मिला के जहाँ पर भी है, वहाँ से उसे प्रॉफिट अनलिमिटेड हो सकता है। और चूँकि दस लॉट बाइंग है तो बहुत बड़ा प्रॉफिट हो सकता है। और जो लॉस है दोस्तों वो बहुत कम लॉस है। अगर मार्केट फ्लैट भी हो जाता है तो ज्यादा से ज्यादा डेढ़ हजार दो हजार का लॉस होगा, लेकिन प्रॉफिट आप साठ हजार सत्तर हजार एक लाख दो लाख तक का भी बना सकते हैं। तो पूरी स्ट्रेटेजी को डायरेक्टली मैं आपको स्टॉक मॉक पे दिखाता हूं, एक से दो दिन का बैक टेस्ट करके आप देखेंगे कि ये जो सेटअप है, ये जो स्ट्रेटेजी है, ये जो स्ट्रेटेजी है, ये one of the best hedging हो सकती है। ठीक है, तो चलिए चलते हैं, इसकी बैक टेस्टिंग देखते हैं स्ट्रेटेजी को कैसे। और ये बहुत शानदार सेटअप हो सकता है। एक्सपायरी वाले दिन इस स्ट्रेटेजी पर ट्रेड नहीं करना है, अगर करते भी हैं तो हमें ग्यारह बारह बजे तक निकल जाना है। तो चलिए चलते हैं, और एग्जिट थ्री पी एम तक कर सकते हो या अपने प्रॉफिट के हिसाब से कर सकते हो। एक और चीज इस स्ट्रेटेजी में कर सकते हो कि इफ यानी किसी ट्रेडर को अगर अपना लॉस कम करना है, लॉस जो है एबव टू थाउज़ेंड हो रहा है या थ्री थाउज़ेंड हो रहा है तो book all trade in loss, आप इसे लॉस में बुक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अब मैं आपको जो चीज दिखा रहा हूं, जो मजेदार इसका जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है और प्रॉफिट दिखा रहा हूं कि कितना प्रॉफिट आप एक से दो वर्किंग डे में बना सकते हैं। पूरे महीने अगर आप इसे अप्लाई करते हो तो बहुत शानदार रिजल्ट देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो चलिए चलते हैं, देखते हैं इस स्ट्रेटेजी का बैक टेस्टिंग। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए आप लोग स्टॉक मॉक ओपन है और ट्यूसडे अप्रैल थर्टी, तो ये एक्सपायरी थी और हम इसको शुरू करते हैं उनतीस को, मंडे को। ठीक है, मंडे ट्वेंटी नाइन अप्रैल सुबह टेन ए एम पे। ठीक है, एक्सपायरी ट्यूसडे को थी क्योंकि वेडनेसडे को मार्केट क्लोज था। ठीक है, तो ट्वेंटी नाइन अप्रैल जो कि रिसेंट का है two thousand twenty four, ten A M पे हम आए, फोर्टी एट फोर हंड्रेड चल रहा है, लगभग फाइव हंड्रेड ओटीएम, सिक्स फिफ्टी टू का प्रीमियम हमने सेल कर दिया। सिक्स फिफ्टी टू का सेल किया तो सिक्सटी फाइव रुपीज के आसपास का प्रीमियम हमको बाय करना है कॉल की तरफ। तो ये आईटीएम हमने सेल किया। अब कॉल की तरफ देखिए यहाँ पे सिक्सटी रुपीज का प्रीमियम हम बाय करेंगे और बाय जो करेंगे वो दस लॉट करेंगे। तो मैं यहाँ पे बाय के लॉट बढ़ा देता हूं, ये देखिए, ये देखिए, तो दस लॉट बाय करने के बाद जो ग्राफ दिख रहा होगा आप लोगों को वो बहुत कुछ इस तरीके का दिख रहा होगा। ठीक है, इस तरीके का, जिसमें इंट्राडे में कोई रिस्क नहीं है, सिर्फ एक्सपायरी के दिन है। और रिस्क अगर आप लेते भी हो तो इंट्राडे में बहुत कम रहेगा, that will be one thousand two thousand. यहाँ पे मैक्सिमम लॉस जरूर दिख रहा है, लेकिन दोस्तों ये लॉस तब है जब आप trade को एक्सपायरी तक होल्ड करोगे। ये trade इंट्राडे के लिए है। अब मैं आपको इसका प्रॉफिट लॉस दिखाता हूं। थर्टी मिनट के बाद हमको देखिए एट थाउजेंड का प्रॉफिट आ गया। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए सिर्फ थर्टी मिनट में हमें एट थाउजेंड का प्रॉफिट हो गया। अब इसे हम और आगे बढ़ाते हैं, टेन थाउजेंड का प्रॉफिट है, फिर थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। और देखिए ये हमारे, अगर आप ग्राफ को ऑब्जर्व करोगे तो ये मैक्सिमम लॉस की तरफ है, लेकिन इंट्राडे में हमें लॉस नहीं होगा क्योंकि हमारा कॉल ऑप्शन जो बाय है वो बहुत ज्यादा लॉट है। देखिए कितना प्रॉफिट दे रहा है। तो सेलिंग से ज्यादा हमें बाइंग में प्रॉफिट हो रहा है और अच्छा खासा हो रहा है। तो अब हम इसे देखिए दो दो घंटे बाद देखते हैं तो फोर्टी फाइव थाउजेंड तक का प्रॉफिट। अब बहुत सारे ट्रेडर ऐसा सोचेंगे ऐसा होता है क्या? बिल्कुल होता है। ऑप्शन मार्केट इसीलिए बनाया गया है, इसी तरीके की प्रॉफिट एक्सपेक्ट की जा सकती है अगर आपके पास सही स्ट्रेटेजी है और आप रिस्क को बियर कर सकते हैं। Capital Acquire आपको वो प्लेटफॉर्म देता है जहां पर आप इस तरीके की स्ट्रेटेजी डेवलप कर सकते हैं। अब मैं आपको और दिखाता हूं इसे थोड़ा देर तक। यहाँ पे देखिए सिक्सटी सिक्स थाउजेंड का, फिफ्टी फाइव थाउजेंड का, फिर सेवेंटी थाउजेंड का, और अगले दिन तक रखते तो सिक्सटी वन थाउजेंड। तो अगले दिन तक कभी भी नहीं रखना है आपको, जो trade है ये आपको रखना है एक्सपायरी के दिन, कभी trade नहीं लेना है। सिर्फ सेम डे टेन ए एम पे एंट्री करनी है, यानी इसकी जो एंट्री है वो टेन ए एम पे है, टेन ए एम एंट्री।
और अगर आप इसे एग्जिट करते हो तो एग्जिट करना है थ्री पीएम, ठीक है, या उसके पहले भी एग्जिट कर सकते हो अगर आपको एक डिसेंट प्रॉफिट आ रहा है। इसको और हम पीछे जाकर देखते हैं कुछ और दिनों की बैक टेस्टिंग। तो यहाँ पर हम देखते हैं, आ, इसको मान लीजिए कि हम लोग फ्राइडे को बनाए होते ट्वेंटी सिक्स को, टेन ए एम पे चलते हैं ये, ठीक है, और पुराने को हम एग्जिट कर देते हैं ये। तो हम एटीएम पे आ गए, एटीएम से 500, 48, 100, 600 का है, इसको सेल कर दिए। 48, 100 से 60 रुपीज का जो प्रीमियम है उसको बाय करना है 10 लॉट। बाय कितने लॉट करना है, 10 लॉट। तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। एक और अच्छी चीज है दोस्तों कि जब भी आप फ्राइडे को या थर्सडे को ट्रेड लगाते हो तो रिस्क बहुत कम रहेगा सेम डे पे। तो आप इसे हम फिर से बढ़ाते हैं, तो यहाँ पे देखिए 30 मिनट बाद हमको सिर्फ 700 का लॉस है, फिर 500 का, रिस्क बहुत कम रहेगा, ठीक है, क्योंकि मार्केट नीचे की तरफ जा रहा है। अगर अप जाता है तो आपको प्रॉफिट बहुत ज्यादा होगा। फिर 30 मिनट, तो करीब हम 1 बजे तक देख रहे हैं, हमको सिर्फ 1200, 1500, 1800 तक का लॉस है और 3 बजे हमको एग्जिट कर देना है। तो 3 पीएम पे हमको सिर्फ लॉस हुआ है 1700 का। तो ऐसे ट्रेडर जो 1500, 1200, 1000 का रिस्क ले सकते हैं, उसके एवरेज में वो 5000, 10000, 25000, 30000, 40000 तक का प्रॉफिट बना सकते हैं। इसको मैं और भी दिनों में दिखाता हूं इसकी बैक टेस्टिंग। ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को देखते हैं हम लोग, इसको डिलीट कर देते हैं। तो यहाँ पे हम लोग ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल पे देखते हैं, टेन एम पे हमारी एंट्री रहेगी, टेन एम पे हमको एंटर करना है। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पे शुरू करते हैं, फोर्टी एट टू हंड्रेड है, फाइव हंड्रेड I T M यानी फोर्टी सेवन सेवन हंड्रेड को सेल कर दिए और सिक्सटी फाइव रुपीज का जो प्रीमियम होगा ये इसको बाय कर देंगे। बाय जो करेंगे हम 10 लॉट करेंगे, टेन, टेन लॉट, ठीक है। सो दोस्तों ये हो गई हमारी स्ट्रेटेजी। अब हम इसको देखते हैं सेम डे पे हमको क्या मिल रहा है। तो देखिए मार्केट अप गया, उन्नीस सौ रुपए का प्रॉफिट आ गया इमीडिएटली। तो अगर आपके प्राइस से सडन अपसाइड मूव होता है तो आपको प्रॉफिट बढ़ा जाएगा, ठीक है। फिर थर्टी मिनट बाद हमको माइनस है क्योंकि नीचे आया, फिर थर्टी मिनट बाद देखेंगे कोई दिक्कत नहीं। फिर इस तरीके से देखिए पूरे दिन थर्सडे और फ्राइडे के दिन तो ट्रेडर को कोई टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि मार्केट में अगर बड़ा मूव आता है उसके डायरेक्शन पे तो बड़े प्रॉफिट आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ये 2300 का प्रॉफिट है, ठीक है, 5000 का प्रॉफिट है। दोस्तों यही चीज कह रहा हूं कि इस स्ट्रेटेजी पे अगर हम 1000, 1500, 2000 तक का रिस्क ले सकते हैं तो हमें इतने बड़े प्रॉफिट आ सकते हैं। फिर हम 30 मिनट देखेंगे तो 9000 का, और फिर 30 मिनट देखेंगे तो लगभग 3 पीएम पे हमें जो प्रॉफिट हुआ है वो 9000 को हुआ है। तो अभी तक हमने 3 दिनों की बैक टेस्टिंग देखी, एक में हमें 60,000 का प्रॉफिट था, उनतीस अप्रैल को, और एक में हमें उन्नीस सौ रुपए का लॉस भी था और एक में हमें प्रॉफिट है नाइन थाउजेंड का। तो अगर आप देखोगे कि हमारा रिस्क के कंपेयर में जो रिस्क है हमारा, उसके कंपेयर में रिवॉर्ड जो है हमारा बहुत ज्यादा है। तो ये स्ट्रेटेजी ऐसे ट्रेडर के लिए है जो इंट्राडे चाहते हैं बड़े लॉट पे ट्रेड करना और मल्टीपल प्रॉफिट बनाना। ज्यादा कैपिटल भी नहीं लगता, वन लाख के अंदर ही ये ट्रेड लगाया जा सकता है। फिफ्टी थाउजेंड सिक्सटी थाउजेंड के कैपिटल से कोई भी ट्रेडर इस ट्रेड को कर सकता है। बहुत ईजी ये ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी है, बहुत ही कन्विंसिंग है। जिस भी ट्रेडर को इस तरीके की हेजिंग सीखनी है, जिन्हें इस तरीके के ट्रेड पे ट्रेड करना है, इसके अंदर बहुत सारे सेटअप बनाए जा सकते हैं और कई तरीके से इस स्ट्रेटेजी को डेवलप किया जा सकता है। मैं आपको प्रॉफिट लॉस के रिपोर्ट्स भी दिखाऊंगा कि कैसे हम one month, two month, three month में ज्यादा प्रॉफिट बना सकते हैं। तो आप हमारे नीचे दिए हुए नंबर पे 9685102048 पे कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं और आप हमारे ट्रेनिंग और लर्निंग प्रोग्राम से जुड़ सकते हैं ऑप्शन मार्केट में। ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छा टाइम है कि आप मार्केट को सीखिए, क्योंकि इस तरीके का मार्केट बहुत कम देखने को मिलता है। तो thank you so much watching this video, thank you so much.